Afghanistan is the graveyard of empires, मतलब Afghanistan साम्राज्यों की कब्रगाह है। सदियों पुरानी ये कहावत हर दौर में सच साबित हुई। सिकंदर, मुगल, अंग्रेज, Soviet Union और अब अमेरिका इसके उदाहरण है। 2001 में अमेरिका Afghanistan आया था। 61 लाख करोड़ रुपए खर्च कर दिए। 2300 से ज्यादा अमेरिकी सैनिक मारे गए। इसके बावजूद उसे Afghanistan छोड़कर जाना पड़ा। अमेरिका को 20 साल तक छकाने और देश छोड़ने पर मजबूर करने वाले संगठन का नाम है तालिबान। 1979 में जब Afghanistan में सोवियत संघ की सेना आई तो इन्हें भगाने के लिए कई सारे मुजाहिदीन समूहों ने हथियार थाम लिया और जब सोवियत सेना वापस लौटी तो ये समूह आपस में ही लड़ने लगे। तब मुल्ला मोहम्मद उमर नाम के एक लड़के ने भी पश्तून युवाओं के साथ एक संगठन बनाया और इसे नाम दिया तालिबान। इन्होंने साल 1994 में कांधार, 1995 में हेरात और 1996 में राजधानी काबुल पर कब्जा कर लिया। राष्ट्रपति बुरहानुद्दीन रब्बानी को सत्ता से हटाकर मुल्ला मोहम्मद उमर अमीर अल मोमिनीन बन गए। अमीर अल मोमिनीन यानी कि सर्वोच्च कमांडर, अगर हमारे देश की भाषा में बात करें तो राष्ट्रपति। तालिबान के राज में एक मुख्य लीडर होता है यानी कि अमीर अल मोमिनीन। इसके नीचे 3 डिप्टी लीडर होते हैं। फिर आती है लीडर काउंसिल की बारी जिसमें 26 सदस्य होते हैं और फिर अलग अलग विभागों के कमीशंस जिसे कैबिनेट भी कहते हैं। इसमें मिलिट्री, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक समेत 16 विभाग होते हैं। सबसे नीचे आते हैं गवर्नर और कमांडर जो राज्यों में तैनात होते हैं। इसके अलावा तालिबान का एक चीफ जज भी होता है। 1996 से 2001 तक Afghanistan में तालिबान का शासन था। उस दौरान की क्रूरता के किस्सों से तालिबान की सोच का पता चलता है। तालिबान ने पूरे देश में शरिया कानून लागू कर दिया। लड़कियों के स्कूल जाने और महिलाओं के काम करने पर रोक लगा दी। पुरुषों के लिए नमाज पढ़ना और लंबी दाढ़ी रखना अनिवार्य कर दिया गया। आदेश न मानने वालों को सजा देना एक पब्लिक इवेंट बना दिया गया। हत्या के जुर्म में फांसी और चोरी करने वालों के अंग काट दिए जाते थे। Afghanistan में दुनिया भर के आतंकवादियों को पनाह दी जाने लगी। तालिबान की मुख्य कमाई का स्रोत है अफीम। दुनिया की 80% अफीम का उत्पादन यही होता है। अफीम कारोबारियों से तालिबान सालाना 700 से 2800 करोड़ रुपए तक का टैक्स वसूलता है। लूट, अवैध खनन में हिस्सा, बॉर्डर टैक्स जैसी चीजों से सालाना कमाई 3500 करोड़ रुपए तक पहुंच जाती है।
2001 में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में अटैक हुआ। अमेरिका ने ओसामा बिन लादेन की खोज में Afghanistan में हमला कर दिया। आपको साल दर साल घटनाएं दिखाते हैं। अक्टूबर 2001 में अमेरिका ने हमला किया। दिसंबर 2001 तक तालिबान पस्त हो गया। 2010 से 11 तक Afghanistan में अमेरिकी सेना की संख्या 1 लाख तक पहुंच गई। 2013 में तालिबान ने कतर में ऑफिस खोला। अप्रैल 2013 में मुल्ला उमर, नवंबर 2013 में हकीमुल्ला महसूद और 2016 में मुल्ला मंसूद मारा गया। इस दौरान साल 2001 से 19 तक अमेरिका ने 61 लाख करोड़ रुपए खर्च किए। 2300 अमेरिकी सैनिक और 64,100 अफगान सैनिकों की मौत हुई। 1,11,000 से ज्यादा अफगान नागरिकों की जान चली गई। इस भीषण तबाही और खर्च के बाद भी अमेरिका को कुछ हासिल नहीं हुआ। 2014 में अमेरिकी सेना की वापसी की चर्चा शुरू हो गई। तालिबान के बढ़ते प्रभाव से भारत, Pakistan और चीन की चिंताएं बढ़ गई हैं। जैसे भारत को अपने किए 22,000 करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट और Pakistan की बढ़ती पकड़ की चिंता है। Pakistan को अपने यहाँ घुसने वाले शरणार्थियों और दोबारा पाकिस्तानी तालिबान के सक्रिय होने की चिंता है। ऐसे ही चीन को डर है कि तालिबान के राज में दोबारा ईस्ट तुर्किस्तान मूवमेंट को पनाह और मदद मिल सकती है, जो कि शिनजियांग से जुड़ा हुआ है। तालिबान के भविष्य का एजेंडा साफ है, Afghanistan के बड़े क्षेत्र पर कब्जा करना। अब भी उसके पास 85,000 से ज्यादा लड़ाके हैं। तालिबान सिर्फ Afghanistan में अपनी हुकूमत चाहता है।